हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के कोर्स में देखेंगे कि हम Enable डिसेबल कैसे करेंगे कमेंट किसी भी पेज के अंदर। देखिए, पेज के अंदर भी कमेंट का ऑप्शन होता है, पोस्ट के अंदर भी होता है, क्योंकि पोस्ट की बात मैं अभी कर नहीं रहा हूं क्योंकि पोस्ट से रिलेटेड मैंने काम किया नहीं है। मैं आपको जो रिलेट कर रहा हूं वो कर रहा हूं पेज से रिलेट करके कि आप किसी भी पेज में कमेंट अगर लगाना हो कि मतलब यूजर आएगा आपकी वेबसाइट पे, पेज को देखेगा और वहां पे कमेंट कर सकता है, कुछ पूछ सकता है कमेंट में, तो वो ऑप्शन कहां से आएगा? क्योंकि अभी अगर मैं किसी पेज को ओपन करता हूं तो वहां पे कमेंटिंग नहीं दिखती, केवल मेरा टाइटल, डिस्क्रिप्शन, इमेज यही दिखता है। अब कमेंटिंग भी चाहिए और कमेंटिंग डालने के बाद वो अप्रूव कैसे होगी, वो भी पूरा प्रोसेस हमें क्या करना है, देखना है। इसके लिए हम पूरा का पूरा काम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे। और ये ऑप्शन डैशबोर्ड में होता है, कहां से आएगा ये भी मैं आपको क्या कराऊंगा, क्लियर बताऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए ये अबाउट अस पेज है, मुझे यहाँ पे कमेंट का ऑप्शन चाहिए। अभी मैंने टाइटल और क्या कर रखा है, डिस्क्रिप्शन इसके अंदर पास कर रखा है। मुझे यहाँ पे कमेंट का ऑप्शन चाहिए कि यूजर आए और कमेंट कर सके। और कमेंट करने के बाद एक चीज क्लियरली ध्यान रखिए, ये पोस्ट में भी है और पेज में भी है। अगर कमेंट आप करते हैं तो वो तुरंत अप्रूव नहीं होगा। अगर आप एडमिन हो तो आपका कमेंट तुरंत अप्रूव हो जाएगा। अगर आप नॉर्मल यूजर हो, नॉर्मल यूजर होने का मतलब आप मेरी वेबसाइट को कहीं पे ओपन कर रहे हो और मेरी वेबसाइट के किसी पेज पे आप कमेंट कर रहे हो, तो कमेंट तुरंत अप्रूव नहीं होगा। यहाँ पे एडमिन का परमिशन चाहिए। एडमिन क्या करेगा, उसको अप्रूव करेगा। अप्रूव करने के बाद कमेंट आपकी वेबसाइट पे क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ये सारे पोर्शन इसके अंदर क्या होते हैं, इनबिल्ड होते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। कमेंट का फॉर्म कैसे आएगा पहले वो देखेंगे, फिर कमेंट करने के बाद अप्रूव का प्रोसेस क्या होगा ये भी हम सारा क्या करेंगे, देखेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमें जाना है डैशबोर्ड में। देखिए ये डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड में आपको जाना है, जिस पेज में आपको कमेंट लगाना है तो पेजेस में जाना है। अब पेजेस में मान लो मुझे अबाउट अस के अंदर कमेंट का ऑप्शन चाहिए तो अबाउट में जाना है। और देखिए अबाउट अस ये मेरा टेक्स्ट लिखा हुआ है, इमेज आप ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, फीचर इमेज, वो तो मैं आपको बता रहा हूँ। आपको जाना कहाँ पे कमेंट के लिए, देखिए आपको जाना है यहाँ डॉक्यूमेंट्स राइट साइड में देखिए, और डॉक्यूमेंट्स के अंदर स्टेटस, विजिबिलिटी, परमालिंक, फीचर मैं एक एक करके बता रहा हूँ। यहाँ पे है डिस्कस। देखिए डिस्कस के अंदर जाके आपको अलाउ कमेंट करना है। जैसे ही आप डिस्कस के अंदर जाके अलाउ कमेंट करके यहाँ पे अपडेट करेंगे तो आपके पेज में कमेंट वाला फॉर्म क्या होगा, डिस्प्ले हो जाएगा। देखिए अब देखिए कमेंट वाला फॉर्म डिस्प्ले हो गया, मगर यहाँ पे केवल कमेंट ही आ रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पे नोटिस करना लिखा हुआ है कि लॉगिन है आपका एडमिन ऑलरेडी, इसलिए वो आपसे कमेंट मांग रहा है। और यहाँ पे अप्रूव की भी जरूरत नहीं होगी, क्योंकि अगर एडमिन कमेंट करता है तो ऑटोमेटिक कमेंट आपका क्या हो जाएगा, अप्रूव हो जाएगा। पेज के अंदर बात करूं या पोस्ट के अंदर बात करूं तो कमेंटिंग अगर मैं अभी बता रहा हूं तो आगे पोस्ट में क्या होगा, आपको हेल्प भी मिलेगी कि कमेंटिंग का प्रोसेस अगर हम पोस्ट में करेंगे तो कैसे चलेगा। सेम पे, पेज जैसा ही होगा, बस आपको समझना है कि पेज में हम कमेंट कैसे देते हैं। अब देखिए, अब अगर मैं इसको प्राइवेट ब्राउजर पे खोलता हूं, इनकॉग्निटो मोड पे, कंट्रोल शिफ्ट एन करके मैं यहाँ पे जाके इसको ओपन कर देता हूं इस लिंक को, तो मैं यहाँ पे लॉगिन नहीं हूं। देखो आप नोटिस करना, ये लॉगिन बार नहीं आ रहा और लॉगिन नहीं हूं। और देखिए फिर वो आपसे कितनी इंफॉर्मेशन पूछेगा, यहाँ पे चार इंफॉर्मेशन पूछेगा। आप यहाँ पे फिल करिए हेलो।
और मैं यहाँ पे प्रदीप या कुछ भी ईमेल ले लेता हूँ, जैसे जस्ट एग्जांपल के लिए, और वेबसाइट का लिंक कुछ भी ले लेता हूँ। ये मैंने चार चीजें इसके अंदर पास की और पोस्ट कमेंट कर दिया। देखिए कमेंट करने के बाद ये मैसेज आएगा, your comment awaiting a moderation, मतलब आपका कमेंट क्या है, मॉडरेशन में चला गया है। मतलब एक एग्जाम्पल सेट समझिए कि अगर आप ये वेबसाइट ऑनलाइन करते हैं, ऑनलाइन करके मतलब कोई एक यूजर कमेंट कर रहा है और आप भी इस वेबसाइट पे, मतलब दो यूजर इस वेबसाइट को ओपन करके हैं और आपने कमेंट किया तो दूसरे यूजर को नहीं दिखेगा। जब तक क्लाइंट इस कमेंट को अप्रूव नहीं करेगा तब तक ये वेबसाइट पे रिफ्लेक्ट नहीं होगा। ये मॉडरेशन वाला पॉइंट कब है? मॉडरेशन वाला पॉइंट आपको ही दिखेगा और आपके सिस्टम में ही दिखेगा। जिस सिस्टम से आप कमेंट कर रहे हो उस सिस्टम में आपको मॉडरेशन दिखेगा। अगर आप कोई अदर सिस्टम पे आ जाओगे तो आपका ये कमेंट वाला मैसेज भी नहीं दिखेगा, उसको क्या पता कि आप कमेंट कर रहे हो। ये प्रोसेस नहीं है, प्रोसेस ये है मेन कि आप कमेंट अप्रूव करिए, फिर आपका कमेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा। तो कमेंट अप्रूव कैसे होगा ये मैं आपको बता देता हूं। देखिए इसलिए मैंने एक प्राइवेट टैब पे खोल रखा है और एक मेन टैब पे खोल रखा है। देखिए मैं यहाँ पे जाता हूं, अब मैं यहाँ पे जाके क्या करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो आपका एक सेक्शन है यहाँ पे कमेंट, देखिए ये देखिए, और कमेंट में वन आ गया है। वन कमेंट मतलब आया है, इस पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करके वो आपको देखिए बता रहा है ये प्रदीप ने कमेंट किया और यहाँ पे हेलो है और ये approve reply quick edit edit spam trash. आप उसके कमेंट को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपडेट भी कर सकते हैं और बता भी रहा है कि आपने किस पे दिया है, अबाउट अस पेज पे क्या दिया है, कमेंट दिया है। आप यहां से इसको अप्रूव करेंगे, अप्रूव करते ही कमेंट क्या होगा, वहां पे जो मॉडरेशन वाला मैसेज आ रहा था वो हट जाएगा और आपका कमेंट वहां पे क्या हो जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा और ये सबके लिए क्या हो जाएगा, पब्लिक हो जाएगा। मतलब मेरे लिए, आपके लिए या और भी कोई वेबसाइट को ओपन कर रहे हैं और अबाउट अस पेज पे जा रहे हैं, उन सबके लिए कमेंट क्या होगा, पब्लिक होगा। आप देखिए मैं यहाँ पे जाके रिफ्रेश करता हूँ एक बार तो आपको चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। देखिए आपका कमेंट यहाँ पे क्या हो गया, पब्लिक हो गया है। और मैं यहाँ से रिप्लाई, फिर कमेंट, ये सारा प्रोसेस क्या होगा, चलता रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मेन प्रॉब्लम था कि कमेंट का सेक्शन कहां पे आएगा, तो कमेंट का सेक्शन आने के लिए आपको पेज में जाना है, डिस्कस में जाके अलाउ कमेंट करना है। अलाउ कमेंट करने के बाद फॉर्म आ जाएगा, फॉर्म आने के बाद आप यहाँ पे कमेंट करेंगे, एडमिन कमेंट को अप्रूव करेगा और कमेंट वेबसाइट पे क्या हो जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा। ये सारा मैंने प्रोसेस अभी आपको क्या कराया है, क्लियर कराया है। अब देखिए मेन आपको और बताऊंगा मैं, और कब बताऊंगा, जब हम क्या करेंगे, पोस्ट के अंदर कमेंट का काम करेंगे, वहां पे थोड़ा और प्रोसेस मैं आपको क्या करा दूंगा, क्लियर करा दूंगा। अभी मेरा प्रोसेस ये था कि कमेंट का ऑप्शन कैसे आएगा और आप इनेबल डिसेबल कैसे करेंगे। डिसेबल करने के लिए अनचेक करिए, अनचेक करते ही कमेंट का ऑप्शन क्या हो जाएगा, वहां से हट जाएगा और हटने के बाद आप कमेंट नहीं कर सकते। तो ये सारा प्रोसेस अभी हमने क्या किया, देखा है कमेंटिंग का।